बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। inshot पर वीडियो एडिट करते हुए कभी हमें इस मुश्किल का सामना करना पड़ता है कि हमारी स्क्रीन डबल शो होती है, चाहे सिक्सटीन नाइन या नाइन सिक्सटीन का रेशो हो, मगर ये प्रॉब्लम हमारे सामने आती है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे करना है कि देखिए हमारे सामने double screen शो हो रही है। आपके सामने मैं एक वर्टिकल यानी नाइन सिक्सटीन के रेशो वाली वीडियो को एडिट करने की रिकॉर्डिंग दिखा रही हूँ। तो लेफ़्ट साइड पर आपको एक ब्लोर का ऑप्शन नज़र आएगा, आप उस पर टैप कर दीजिए। तो ये जो double screen है ये बआसानी सिंगल हो जाएगी। ये वर्टिकल की बात है। अच्छा, अगर हम इसको हॉरिजेंटल बना रहे हैं यानी सिक्सटीन नाइन के रेशो में बना रहे हैं, तब भी double screen अगर हमारे सामने आती है तो इसका एक ऑप्शन ये होता है कि हम या तो ब्लोर पर टैप कर दें या फिर हम बैकग्राउंड पर क्लिक करेंगे और स्क्रीन को वाइट कर देंगे, या आप अपनी मर्ज़ी से कोई कलर में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये आमतौर पर या तो inshot की सेटिंग चेंज हो तब ऐसा प्रॉब्लम आएगा, या फिर वर्टिकल वीडियो बनी हो और आप उसको सिक्सटीन नाइन के रेशो में बना रहे हो तब भी double screen हो जाती है। बहरहाल इस तरीके से आप बआसानी कर सकते हैं। एक और छोटा सा प्रॉब्लम आमतौर पर inshot में आता है कि हमें ये watermark शो होता है, तो आप watermark पर टैप कीजिए और फ्री रिमूव पर टैप कर दीजिए। पाँच से पंद्रह सेकंड का एक ऐड आपके सामने आएगा, उसे चलने दीजिए। जैसे ही वो ऐड ख़त्म होगा क्रॉस पे क्लिक कीजिए। अब आपकी वीडियो जब एडिट होकर आपके सामने आएगी तो उस पर कोई भी लोगो या watermark मौजूद नहीं होगा।